में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम आ चुके हैं प्रैक्टिस संख्या 20 को लेकर, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं जीके और जीएस के क्वेश्चनों को। तो सबसे पहले बता दें, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए वीडियो को चलते हैं। कहीं भी कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, जल्द से जल्द कमेंट करें। तो चलिए फ्रेंड चलते हैं वीडियो की ओर। और साथ ही मैं बता दूं, आप सुबह सात बजे इस लाइव क्लास में जरूर डेली जुड़े और साथ ही वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें। रूल बता दूं, रूल क्या है, आपको जैसे क्वेश्चन नंबर एक दिख जाएगा, इसका राइट आंसर आपको एक लिख कर जो भी इसका राइट आंसर आपको आता है ए बी सी या डी, आपको जरूर से जरूर आपको कमेंट करना है, ठीक है। ये मैं आपको बता दूं, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपको ए बी सी जो है इसका राइट आंसर आपको कमेंट करना है। चलिए वीडियो को चलते हैं। और हमारा पहला आज का क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन आज के लिए, सांपों का देश किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, सांपों का देश किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A Brazil. Option number A is right answer. सांपों का देश किसे कहा जाता है? ब्राजील को कहा जाता है। Option number A is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बात करते हैं दूसरे नंबर क्वेश्चन के लिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी कंपास। किसका उपयोग किया जाता है? कंपास का। चुंबकीय क्षेत्र रेखा खींचने के लिए कंपास का उपयोग किया जाता है। Option number D is right answer. Next और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, कौन सा स्मारक बादशाह औरंगजेब के बेटे आजम शाह द्वारा बनाया गया था? ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बीबी का मकबरा। Option number C is right answer. क्या हो जाएगा? बीबी का मकबरा। Option C is right answer. Next अगले क्वेश्चन, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, गेसर सांग है क्या है? ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट।
गेसर सांगा क्या है? यह है, जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तिब्बतीय महाकाव्य। Option number D is right answer, तिब्बतीय महाकाव्य। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा पांचवा नंबर, भारत किस प्रकार का प्रसंग है जिसमें कुछ राज्यों के पास अन्य राज्यों की तुलना में अधिक शक्ति है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, एकजुट रहना। Option number D is right answer, एकजुट रहना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा सिक्स नंबर, भारतीय क्रिकेट बोर्ड जो है बी सी सी आई का गठन कब हुआ था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। भारतीय क्रिकेट, जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, दिसंबर 1928 में आपका इसका गठन हुआ था। दिसंबर 1928 भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का आपका दिसंबर 1928 में इसका गठन हुआ था। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, सत्यजीत राव निम्नलिखित में से किससे जुड़े थे? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्द से फास्ट कमेंट। सत्यजीत राय, जल्द से फास्ट कमेंट, किससे जुड़े हुए थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D. Option number D is right answer, film निर्देशक थे। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, स्प्रिंग जेनी की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, केरल में व्यापारिक स्टेशन शुरू करने के लिए निम्न में निम्नलिखित में से कौन पहले थे? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगाली व्यापारी। Option number B is right answer. कौन हो जाएंगे? नाइन का बी। वीडियो को जरूर लाइक कर दे और लिखते चले नाइन का बी आंसर। सबसे इंपॉर्टेंट यही है आपको कि सारे को ऑब्जेक्टिव याद होते चले। जरूर से जरूर कमेंट करें। आंसर कमेंट करने से आपको ही बेनिफिट होने वाला है। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति जगत का उभयचर कहलाते हैं? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, दस का राइट आंसर जल्दी से कमेंट करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, bryophyte. Option number D is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, भार का एसआई इकाई क्या है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। भार का एसआई इकाई क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, newton. Option number A is right answer. बल का भी न्यूटन होता है, भार का भी newton. Option number A is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा है बारह नंबर, 1905 में भारत माता की प्रख्यात छवि को किसने बनाया था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, बारह लिखकर आपको कमेंट करना है राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C, Rabindranath Tagore. Option number D is right answer. Next अगला क्वेश्चन हमारा तेरह नंबर, बैंक क्या डैश पर दी जाने वाली ब्याज दर की तुलना में ऋण पर उचित ब्याज दर प्रसारित करते हैं। कौन क्या होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट। तो तेरह का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, जमा राशियों। तो क्या हो जाएगा? बैंक जमा राशियों पर दी जाने वाली ब्याज दर की तुलना में ऋण पर उच्च ब्याज दर प्रसारित करते हैं। ठीक है, option number A is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन चौदह नंबर, रक्त का कौन सा घटक रक्त के थक्के बनने में मदद करता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट।
जल्दी से फास्ट कमेंट। रक्त को थक्के बनना यानी जमने के लिए मदद करता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C platelet. Option number C is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, जयाद मौसम के दौरान किस फसल का उत्पादन उत्पादन होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जयाद मौसम के दौरान किस फसल का उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, तंबाकू। तंबाकू का उपयोग उत्पादन होता है। जयाद फसल कब से कब बोई जाती है, काटी जाती है, मैं आपको यही बता दूं। जयाद फसल मई जून में क्या होती है, बोई जाती है, और जून मई जून में आपको बोई जाती है, और जुलाई और अगस्त में क्या होती है, काटी जाती है। ऑप्शन नंबर इसका क्या राइट होगा, यहाँ option number A is right answer, तंबाकू। जयाद फसल में तंबाकू आता है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा सोलह नंबर, कौन सा अम्ल आधारित संकेतक घर पर तैयार किया जा सकता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। कहाँ तैयार किया जा सकता है? घर पे तैयार किया जा सकता है। जल्दी से ऑप्शन देखकर भी आपको पता लग जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, चुकंदर का रस। अम्ल आधारित संकेत जो घर पे तैयार किया जा सकता है वो कौन सा है? चुकंदर का रस। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, चेराव किस राज्य की एक पुरानी पारंपरिक नृत्य शैली है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। किसके बारे में पूछ रहा है? चेराव। चेराव नृत्य के बारे में पूछ रहा है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Manipur, sorry sorry B Mizoram. Option number B is right answer, Mizoram. Option number B is right answer. Cheraw कहाँ का नृत्य है? मिजोरम का। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं, अठारह नंबर, चाय और कॉफी उगाने के लिए कौन सा मिट्टी बहुत उपयोगी है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चाय और कॉफी उगाने के लिए कौन सा मिट्टी बहुत उपयोगी है? जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लेटराइट मिट्टी। Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, उत्तर रेलवे की पहली भारतीय महिला इंजन चालक कौन थी? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। उत्तर रेलवे का पूछ रहा है, ये बात ध्यान रखें। उत्तर रेलवे की पहली भारतीय महिला इंजन चालक कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B, Lakshmi Lakra. Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान के प्रस्तावना में शामिल नहीं है? किसमें नहीं है? प्रस्तावना में शामिल नहीं है। जल्दी से फास्ट कमेंट, ऑप्शन बहुत इजी है, जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आस्था। Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा 21 नंबर, इनमें से कौन सी एकमात्र प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र नहीं है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र नहीं है। ऑप्शन जल्दी से फास्ट कमेंट। कृत्रिम कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र नहीं है। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जंगल। Option number A is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। Flying Singh Sikh of India के रूप में कौन जाने जाते हैं? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D. Option number D is right answer, Milkha Singh. Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का सबसे प्राचीन रूप कौन सा है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा कि तेईस का राइट आंसर क्या है। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, होमवर्क के लिए। आप कहीं से गूगल करें, खोजिए या किसी प्रकार से इसका राइट आंसर आपको बताना होगा। ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लें, कमेंट करके ज़रूर बताएं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी एक ऐसी गतिविधि नहीं है जिसे प्राथमिक क्षेत्र के रूप में वर्गीकृत किया गया है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी।
इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D, banking. Option number D is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, खादर मिट्टी किस प्रकार की मिट्टी है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जलोढ़ मिट्टी। Option number D is right answer. क्या हो जाएगा? जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, ध्वनि को मापने के लिए कौन सा एकक यूनिट को उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। किसको मापने के लिए? ध्वनि को मापने के लिए। ये बात ध्यान रखें, ध्वनि को मापने के लिए कौन सा उपकरण का उपयोग किया जाता है? जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, decibel. Option number A is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा सत्ताईस नंबर, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? विद्युत आवेश का, जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? B, coulomb. Option number B is right answer. विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? Coulomb. Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस नंबर, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। देख लीजिएगा ऑप्शन इधर उधर है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष किसके? दूरी की है। Option number B is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध का एसआई इकाई क्या है? ठीक है, प्रतिरोध का ये आपको कमेंट करके आपको बताना होगा कि इसका राइट आंसर क्या है। उनतीस का राइट आंसर जल्दी से कमेंट करें कि इसका राइट आंसर क्या है। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका प्रतिरोध का क्या हो जाएगा? ओम, यानी B. Option number B is right answer. चलिए आज का टेस्ट से समाप्त होता है। प्रतिदिन सुबह सात बजे लाइव क्लास जुड़ना ना भूले। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।